So hello everyone, Johar study tube पर आपका अगेन वेलकम है। तो आज के इस सेशन में हम लोग केमिस्ट्री का प्रैक्टिस सेट स्टार्ट करने वाले हैं। इससे पहले आप लोगों का फिजिक्स का प्रैक्टिस सेट, जिसमें कि डेढ़ सौ प्लस वस्तुनिष्ठ प्रश्न का संग्रह आप लोगों को उस सीरीज के तहत बताया गया है। यदि आपने उस सेशन को अभी तक अटेंड नहीं किया है तो आप प्लेलिस्ट सेक्शन पर विजिट कर सकते हैं। बहुत सारे अच्छे अच्छे प्रश्न उस सीरीज के तहत बताए गए हैं जो कि JSSC एग्ज़ाम के रिलेवेंट है। तो आज के इस सेशन से हम लोग स्टार्ट करने वाले हैं केमिस्ट्री के डेढ़ सौ प्लस वस्तुनिष्ठ प्रश्न। और आप JSSC एग्ज़ाम, किसी भी एग्ज़ाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं, JSSC क्लर्क हो गया, JSSC दरोगा हो गया, सीजीएल, आईआरबी, जैप, उत्पाद सिपाही, झारखंड पुलिस, कचपाल, वनरक्षी, जो भी एग्जामिनेशन JSSC एग्ज़ाम के द्वारा कंडक्ट करवाए जाते हैं, इन सभी एग्ज़ाम को देख करके ये प्रैक्टिस सेट आप लोग को करवाए जा रहे हैं। तो चलिए आज के इस सेशन को हम लोग स्टार्ट करते हैं। पहला प्रश्न है, परमाणु नाभिक किसने खोजा था? ऑप्शन है रदरफोर्ड, डाल्टन, आइंस्टीन, थॉम्सन। तो परमाणु नाभिक की खोज रदरफोर्ड जी द्वारा के किया गया है। यहीं पे यदि प्रश्न पूछा जाता है पहला परमाणु मॉडल सिद्धांत किनके द्वारा दिया गया, तो उस कंडीशन में जे जे थॉम्सन सही आंसर हो जाएगा। और हाँ, यदि आप इस वीडियो लेक्चर का पीडीएफ प्रोवाइड, इसका जो पीडीएफ है यदि उसको पाना चाहते हैं, तो जब आप लोग जो साइंस का हैंड रिटन नोट्स तैयार किया गया है JSSC एग्जाम रिलेवेंट देख करके, उसके प्रीवियस ईयर पैटर्न को देख करके, यदि आप उस हैंड रिटन नोट्स को परचेज करते then साथ ही आप लोग को ये पीडीएफ भी वहाँ पे प्रोवाइड किया जाएगा। और हाँ, उन कैंडिडेट के लिए मैं ज़रूर ये कहना चाहता हूँ, रिकमेंडेड करना चाहता हूँ कि यदि आप लोगों को लगता है कि साइंस में मेरी पकड़ थोड़ी कमज़ोर है, तो जो मेरिट लिस्ट आप लोगों का तैयार किया जाएगा उसमें समझिए कि साइंस का एक अहम रोल होने वाला है। साइंस के जो प्रश्न है वो समझिए कि बहुत ही अधिक वेटेज रखने वाले हैं आप लोगों को एग्ज़ाम में मेरिट बेस्ड तैयार करने के लिए। यदि आप लोगों को लगता है कि साइंस में थोड़ी पकड़ कम है तो मैं आप लोग को रिकमेंडेड करूंगा कि ज़रूर आप उस हैंड रिटन नोट्स को परचेज़ कीजिए। मिनिमम फ़ी है, ज़्यादा कोई उतना फ़ी भी नहीं है। आप देखिएगा यदि आप उस नोट्स को, तो पूरा JSSC एग्ज़ाम रिलेवेंट जो एनसीईआरटी बेस्ड प्रश्न पूछे जाते हैं उसी प्रकार से आप लोगों का नोट्स तैयार किया गया है। यदि आप लोगों को लगता है थोड़ी कमी है साइंस में तब, यानी कि आप लोगों को कोई जोर ज़बरदस्ती नहीं है कि आप लोग परचेज ही कीजिए, से आप अपने अकॉर्डिंग देख लीजिए। नेक्स्ट प्रश्न है, एटम के न्यूट्रॉन की खोज किसने की? तो न्यूट्रॉन की खोज किसके द्वारा की गई है? न्यूट्रॉन की खोज चैडविक जी के द्वारा की गई है। वहीं पे यदि हम लोग बात करते हैं इलेक्ट्रॉन की खोज जे जे थॉम्सन के द्वारा और गॉड स्टीन के द्वारा प्रोटॉन की खोज। नेक्स्ट प्रश्न है, सर्वाधिक कठोर तत्व निम्न में से कौन है? तो सर्वाधिक कठोर तत्व हीरा, सीसा, टंगस्टन, लोहा। तो इसमें सर्वाधिक कठोर तत्व की बात करते हैं वह है हीरा। नेक्स्ट प्रश्न है, सबसे भारी प्राकृतिक तत्व है।
सबसे भारी प्राकृतिक तत्व कौन सा है? यूरेनियम, सोना, मरकरी, कैल्शियम। तो सबसे भारी प्राकृतिक तत्व है यूरेनियम। और सोना का कई बार आप लोग को संकेत पूछा जाता है, तो सोना का क्या चीज़ हो जाता है? ए यू। मरकरी का भी पूछ लिया जाता है, मरकरी का एच जी, जिसे कि पारा कहते हैं, और ये द्रव अवस्था में रहता है। नेक्स्ट प्रश्न है, समुद्र के जल का शोधन करने के लिए प्रयोग की जाने वाली भौतिक प्रणाली है फिल्टरन, आसवन, वाष्पीकरण, आच्छादन। तो समुद्र का जल यदि हम लोग उसको स्वच्छ बनाना है, शुद्ध करना है, तो उसको वाष्पीकरण प्रक्रिया, वाष्पीकरण में जिसमें कि यदि हम लोग उसको वाष्पित करते हैं तो जो नमक है वह बर्तन में ही रह जाता है और जो जल है वह वाष्पित होकर के ऊपर आ जाता है, जिसको हम लोगों को स्टोर कर लेते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है, ओजोन परत का अवक्षय मुख्यतः किस कारण से होता है? विमानन ईंधन, रेडियोधर्मी किरणें, ज्वालामुखी उद्भव या फिर क्लोरोफ्लोरोकार्बन। तो ओजोन परत का क्षय होता है क्लोरोफ्लोरोकार्बन इसका मुख्य कारण है। नेक्स्ट प्रश्न है, शुद्ध सोना कितने कैरेट का होता है? तो शुद्ध सोना जो कि 24 कैरेट का होता है और ये लचीला होता है, भंगुर होता है। जो प्योर सोना 24 कैरेट का होता है वह भंगुर होता है, यानी कि उसे हम लोग आसानी से तोड़ सकते हैं। तो इसी में इसको कठोर बनाने के लिए इसको कुछ प्रतिशत इसमें कॉपर तांबा मिलाया जाता है। और जो हम लोग जनरली मार्केट में सोना देखते हैं वो 24 कैरेट का नहीं होता है, बल्कि वो 22 कैरेट का होता है। नेक्स्ट प्रश्न है, प्लास्टर ऑफ पेरिस रासायनिक रूप से है। प्लास्टर ऑफ पेरिस का रासायनिक सूत्र क्या चीज़ हो जाता है? Calcium sulphate. क्या चीज़? Calcium sulphate. इसका सूत्र भी कई बार आप लोगों से पूछ लिया जाता है। तो C O S O four into में half H two O. Plaster of Paris हो जाएगा तो हाफ एच टू ओ हो जाएगा। यहीं पे यदि जिप्सम हो जाता है तो जिप्सम का टू एच टू ओ हो जाता है। पीतल निम्न की मिश्र धातु है। पीतल एक धातु है या किसका किसका मिश्र धातु है? तो इसे याद करने का ट्रिक है पिताजी। पी से पीतल, ता से तांबा, जा से जस्ता, पिताजी। जल के लिए पीएच मान होता है लगभग शून्य, पाँच या पाँच से कम, लगभग सात, आठ पॉइंट फाइव, आठ पॉइंट फाइव या उससे अधिक, या फिर लगभग सेवन। तो जल का जो पीएच मान होता है वह लगभग सेवन के तकरीबन होता है। नेक्स्ट प्रश्न है, पानी का शुद्धतम रूप क्या है? नल का पानी, वर्षा का पानी, समुद्र जल, आश्रित जल। तो पानी का शुद्धतम रूप होता है वह वर्षा का पानी होता है। नेक्स्ट प्रश्न है, सामान्यतः गुब्बारों में कौन सी गैस भरी जाती है? तो गुब्बारों में कौन सी गैस भरी जाती है? Helium gas. कौन सी गैस? Helium gas. अश्रु गैस है ammonia, chlorine, hydrogen carbide, hydrogen sulphide. बात करते हैं हम लोग अश्रु गैस की। तो अश्रु गैस क्लोरीन गैस है और क्लोरीन गैस से ही आप लोगों को कोरिलेट करके एक प्रश्न पूछा जाता है। फूल में जो फूलों का रंग होता है कोई भी फूल यदि हम लोग उसमें क्लोरीन गैस को प्रवाहित करते हैं तो वो फूलों का रंग है जो कि वह समाप्त हो जाता है। फूलों को जो रंग होता है, जैसे गुलाब फूल होता है गुलाबी कलर का, इसमें क्लोरीन गैस प्रवाहित कर देते हैं तो वो रंगहीन हो जाता है, अपने रंग को छोड़ देता है। खाने का सोडा है sodium chloride, sodium sulphate, sodium bicarbonate, sodium hydroxide. तो खाने का सोडा का सूत्र हो जाता है सोडियम बाइकार्बोनेट। सोडियम बाइकार्बोनेट यानी कि N A H C O three, ये खाने का सोडा धोवन सोडा का हो जाता है sodium carbonate N A two C O three into में टेन एच टू ओ, ये आप लोगों का धोने का सोडा हो जाता है। गोबर गैस में मुख्य तत्व होता है मीथेन, इथेन, क्लोरीन, प्रोपेन। तो गोबर गैस का मुख्य घटक है मीथेन। प्राकृतिक गैस का भी मुख्य घटक है मीथेन। और जो दलदली एरिया होता है धान के खेत में, वहाँ से भी मीथेन गैस का ही स्राव होता है, यानी कि मीथेन का। और यदि हम लोग बात करते हैं एलपीजी, तो एलपीजी ब्यूटेन प्रोपेन का मिश्रण होता है। सीएनजी जिसमें कि मीथेन उसका मुख्य अपघटक है। इंडियन गैस एक एलपीजी मिश्रण है। देखिए इससे जुड़ा हुआ प्रश्न पूछ लिया गया, ब्यूटेन और प्रोपेन का मिश्रण है एलपीजी। और एलपीजी समझिए कि एक रंगहीन होता है और ये द्रवित अवस्था में होता है, इसमें किसी प्रकार का कोई सॉरी रंगहीन नहीं, ये समझिए कि सुगंधहीन होता है, इसमें किसी प्रकार का कोई भी गंध नहीं होता, गंधहीन होता है। तो इसमें गंध आने के लिए इसमें हम लोग को मिथाइल मरकेप्टन निकाल मिला देते हैं। जैसे कि गैस आप लोग यूज करते हैं तो गैस जब निकल रहा है तो उसमें एक प्रकार की गंध सुगंध होती है, तो वो मिथाइल मरकेप्टन ही होता है। नेक्स्ट प्रश्न है, स्वचालित वाहनों में प्रदूषण नियंत्रक हेतु प्रयुक्त सीएनजी गैस। देखिए सीएनजी गैस का मुख्य क्या चीज़ हो जाता है, इसमें मुख्य होता है मीथेन। नेक्स्ट प्रश्न है, शहद का प्रमुख घटक है, तो शहद का प्रमुख घटक क्या चीज़ हो जाता है, शहद का प्रमुख घटक फ्रुक्टोज। यूरिया में नाइट्रोजन का प्रतिशत है, यूरिया में नाइट्रोजन का प्रतिशत है। उर्वरक की बात करते हैं तो ये केस में क्या होता है, एन पी के, नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटेशियम, जिसमें कि सबसे सर्वाधिक नाइट्रोजन होता है कितना, 46%, यानी कि ऑप्शन नंबर सी। निम्नलिखित में से किस एक को स्ट्रेंजर गैस भी कहते हैं? स्ट्रेंजर गैस, विचित्र गैस, तो वो कौन सा नोबेल गैस को कहा जाता है? Argon, neon, xenon, nitrous oxide. तो स्ट्रेंजर गैस आप लोग देखेंगे तो झट से आप लोग का माइंड हिट करेगा, हाँ स्ट्रेंजर गैस, हाँ हंसाने वाली गैस यानी कि नाइट्रस ऑक्साइड को ही कहते हैं। लेकिन मैं आपको बता देना चाहता हूँ, स्ट्रेंजर गैस हंसाने वाली गैस को नहीं कहा जाता है, बल्कि स्ट्रेंजर गैस है जो कि वह जीनोन को कहा जाता है। जीनोन एक प्रकार का नोबेल गैस है और यह एकमात्र नोबेल गैस है जो कि यौगिक बनाता है। वहीं बात करते हैं हीलियम हो गया, नियॉन हो गया, ऑर्गन हो गया, क्रिप्टन हो गया, तो ये किसी के साथ अभिक्रिया नहीं करता है, बट ये जेनॉन एक ऐसा अक्रिय गैस है जो कि यौगिक बनाता है। नेक्स्ट प्रश्न है, निम्न में से किसे भविष्य की धातु कहा जाता है? तांबा, लोहा, टाइटेनियम, एल्युमिनियम। तो भविष्य की धातु, ये इस प्रश्न का इम्पोर्टेंट कर लीजिएगा। एक आप लोगों से पूछा जाता है भविष्य का ईंधन, तो हाइड्रोजन को भविष्य का ईंधन कहा जाता है। और भविष्य की धातु किसको कहा जाता है? टाइटेनियम को भविष्य की धातु कहा जाता है। नेक्स्ट प्रश्न है, रासायनिक दृष्टि से सिंदूर है calcium carbonate, potassium nitrate, mercuric sulphide, sodium chloride. तो सिंदूर बात करते हैं, ये क्या चाहिए? Mercuric sulphide. Next प्रश्न है, इलेक्ट्रॉन की खोज निम्नलिखित में से किसके द्वारा की गई है? Moseley, Thomson, Millikan, Rutherford. Electron की खोज जे जे थॉम्सन के द्वारा। वहीं पे प्रोटॉन की खोज बात करते हैं तो गोल्डस्टीन के द्वारा, कई बार रदरफोर्ड भी इसमें ऑप्शन में दिया जाता है। तो यदि आप लोग को गोल्डस्टीन नहीं मिले तो रदरफोर्ड मार दीजिएगा प्रोटॉन की खोज में। और न्यूट्रॉन की खोज चैडविक ने। सोने का संकेत क्या होता है? देखिए सोने का संकेत यहाँ पे पूछ लिया, A G, A U, S N, C U. तो ए जी और ए यू में बहुत सारे कैंडिडेट इसमें कंफ्यूजन होता है। ऐसी सोने का संकेत होता है ए यू. तो इसको हम लोग कैसे याद रखेंगे कि समझिए कि अनलिमिटेड अनिश्चित समय तक हम लोग इसे याद रख सकें। तो उसके लिए मैं आप लोगों को कुछ बताऊंगा, उस चीज़ को आप लोग याद रखिए। और ये समझिए कि फिगर आउट आपके माइंड में तुरंत हिट कर जाएगा। जैसे जाहिर सी बात है सोना, सोना का नाम सुनते होंगे तो आप लोग के दिमाग में क्या चीज़ आता होगा? हार, माला, चैन, जो हम लोग गर्दन में पहनते हैं। और जो माला होता है तो माला का बनावट कैसे होता है? ऐसे होता है ना। तो ऐसे से ही आप लोगों को याद कर लेना है कि ये सोना का है। एजी में यदि हम लोग बात करते तो ये तो ऐसे हो जाता है, बट जो माला का बनावट कैसे होता है, यू की आकृति होता है, तो बस उसी से याद कर लेना है ए यू. हाँ, माला, माले की आकृति ऐसे होता है तो इसमें ए यू. तो सोना का क्या चीज़ हो जाता है? ए यू. अब मैं आशा करूंगा कि ये आपके माइंड में हिट कर गया होगा और इस प्रश्न को आप कभी भी भूलिएगा नहीं, यकीन मानिए। और ए जी बात करते ये चांदी का हो जाता है, तांबा का, कॉपर का सी हो जाता है। और टीना का भी कई बार पूछ लिया जाता है, तो टीना का क्या चीज़ हो जाता है? एस एन। सीसा का कई बार पूछा जाता है, लेड का, तो सीसा का पी बी हो जाता है। मरकरी का एच जी हो जाता है। लिखने वाली पेंसिल में प्रयोग होता है सोडियम, गंधक, टीन, ग्रेफाइट। तो लिखने वाली पेंसिल में क्या चीज़ प्रयोग किया जाता है? ग्रेफाइट का। और ग्रेफाइट समझिए कि ये अधातु है लेकिन विद्युत का सुचालक होता है। सोडियम का सूचक होता है एन ए, गंधक सल्फर हम लोग इसी को कहते हैं। और टीन का क्या चीज़ हो जाता है? S N. Automobile battery में कौन सा अम्ल प्रयोग किया जाता है?
तो ऑटोमोबाइल्स बैटरी में sodium chloride, hydraulic H C L या फिर H N O three nitric अम्ल या फिर H two S O four या फिर हाइड्रोक्लोरिक अम्ल। तो ऑटोमोबाइल्स बैटरी में H two S O four sulphuric अम्ल का प्रयोग किया जाता है। सूत्र याद रखिएगा। सोडियम क्लोराइड का सूत्र होता है N A C L, nitric का H N O three, hydrochloric H C L और सल्फ्यूरिक अम्ल H two S O four. जल का रासायनिक सूत्र होता है, तो जल का रासायनिक सूत्र क्या चीज हो जाता है? H two O. Bauxite किस धातु का अयस्क है? एल्युमिनियम, तांबा, जस्ता, टीन का। तो बॉक्साइट है जो कि वह एल्युमिनियम का अयस्क है। कांसा मिश्र धातु है। कांसा किसका मिश्र धातु है? इसको याद कर लेना आप लोग को, कांता टी। पीतल का याद कर लेना है पिताजी, और कांसा का याद कर लेना है कांता टी, ता से तांबा, टी से टीन। और कांस, कांसा किसका है? तांबा का और टीन का, कांता टीन। नेक्स्ट प्रश्न है, जंग लगने पर लोहे का भार क्या होता है? परिवर्तन। तो जंग लगने पर लोहे का भार में वृद्धि होती है, लोहे का भार बढ़ जाता है। भारी जल का रासायनिक सूत्र है, तो भारी जल का रासायनिक क्या सूत्र क्या चीज हो जाता है? D two O, deuterium oxide. जल का एच टू ओ और नाइट्रस ऑक्साइड हंसाने वाले गैस को एन टू ओ हो जाता है, नाइट्रस ऑक्साइड। तो चलिए आज के इस सेशन को हम लोग यहीं पे एंड करते हैं।